हेलो एवरिवन मैं हुआ अपर दोस्त महेंद्र और आज अपन सीखिंगे कि इन्वर्टर का और बैटरी का सेलेक्शन अपन कैसे कर सकते हैं इन्वर्टर का और बैटरी का सेलेक्शन लोड की उपर डिपेंड करता है यानि अगर अगर अपन को इन्वर्टर का और बैटरी का सेलेक्शन अगर करना है ठीक है निकालना है अपन को कि इन्वर्टर किस रेटिंग का लगेगा और अपनी बैटरी किस रेटिंग के होनी चा यह नहीं आपन को मार्केट में इसकी रेटिंग आपन को बताना पड़ता है तभी वो शॉप वाला अगर आप अपन को देता है कि किते वोल्ट एंपियर का इंवर्टर चाहिए है और किते एंपियर हावर के आपको बैटरी चाहिए तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं अप करेंगे इस मेथट की हेल्प से आप बहुत ही इजी तरीके से इनवर्टर का सेलेक्शन करना सीख जाएंगे तो जो मेथट में आपको पताऊंगा वही मेथट आप फॉलो करिएगा ठीक है जिससे आपको इनवर्टर का सेलेक्शन करना पता चल जाएगा कैसे कैल्कूरेट करते हैं inवाटर का सएलेक्शन सब्सक्त पहले लेते हैं ट्रेकं इनवाटर का सलेक्शन कैसे करते हिरेधें मैं रिएक गशामर्पल लिया है मालू मेरे घर का लोड बान सो वाट तो लेना ही है इसलिए तैनल हो सकता है निए Спस Simply ले लिया है और 100 watt मैंने और एक्स्टर लिया है क्योंकि जित्ते भी एक्विबेंट अपने घर पे लगे हुई होगे इस्टार्टिंग में वह ज्यादा वाट लेते हैं ठीक है तो याने मैंने 200 वाट मैंने ज्यादा ले लिए मेरे घर का लोड था 500 वाट ठीक है तो अपने में है तो टोटल लोड कितना आँ अपना था आगया है तिक अब इसके भात आपन को इन्वेर्टर की रीटिंग पता करना है तो इन्वेर्टर रेटिंग पता करने के लिए जो यह यह 700 वाट है इंट्ट़् एक सूरा ऑप्धेंट् 거지 फूद्ण गेक्शल कह सजते हैं ऑया तो इन्वाटर की रेटिंग कैसे याकिए आज डिए अपनी 5,60 गोट एंप्यर इन्वाटर की रेटिंग हमसा गोट में आती है और अगर आपको ब्रेकर का सेलेक्शन कैसे करते हैं अगर यह पता करना है यह कैल्गूलिट करना है तो राइट इंसाइट पर जो आई बटन है उस पर भी क्लिक करके आप देख सकते हैं कि सर्कृट ब्रेकर का सेलेक्शन कैसे करते हैं यह फ्रेंड्स अब आपको पता चल गया है इसको देख ओसे ज्याधा का उंपाननों को सलेक्ट कर लेते हैं कि अपन को बैटरी गाशन करने के लिए 2800 फान ते इंटू कर देते हैं अपने घंटे को हावर्स में अब अपने हावर्स कित्ते हो गए इसमें जैसे अगर आपन को इनवर्टर अपना चलाना है तो अपने एक टाइम डिसाइड कर लिए कि पांच घंटे के लिए इनवर्टर चलाना है तो 700 से अपन को मल्टिप्लाय कर देंग थे वाइब का तो अपना कितना जाएगा 350 500 अब आपनको बैटरी का सेलेक्शन करना थे लिए क्या करेंगे अपन इसको अपना टोटल लोड आया है थे फाइब 002 12 12 वोल्ट के ते रहती है नउसे बैटरी नहीं वहीं में ही मिलती है ठीक है और तो इसको आपको देखने के बाद आप लोगो नॉलेज हो गया होगा कि अपना बैटरी का सेलेक्शन अपन कैसे कर सकते हैं तो फ्रेंट्स जो यह 12 हुआ तो यह कहा था यह बैटरी का है तो 12 वोल्ट की बैटरी होती है ठीक इसलिए अपने इसे 12 का अपना कितना आ गया है 291 MPR हावर्स ठीक है पहले मैंने बताया था कि इनवर्टर का सेलेक्शन कैसे करना है और यह सब वीडियो और यह सब वीडियो देख सकते हैं तो यह आशा करता हूं कि यह वीडियो को देखने के बाद आप लोगो नॉलेज हो गया कि इनवर्टर का सेलेक्शन कैसे कर सकते हैं और बैटरी का सेलेक्शन अपन कैसे कर सकते हूं यह मैंने 700 Watt के लिए अक्वाडिंग ले लिए जया आपके घर का यह आपने अफिस का लोड कितना है अगर लूड़ आपको पता हो जायेगा तो आप का इसक्टेक्ट्वाटर क तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक लिए बाई बाई एंड टेक केर्स